Hello guys, welcome back to the Gamers Club और मैं हूं आपका होस्ट प्रणव। आज मैं अपने चैनल पर नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं जो कि है gamingnews की। अब से मैं रेगुलरली gamingnews के अपडेट्स आप लोग को देता रहूँगा। और आज की सबसे पहली न्यूज़ आ रही है marvel'savengers की तरफ से, और वो न्यूज़ ये है कि आप ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त रात को नौ बजे से लेकर ट्वेंटी थर्ड अगस्त रात को नौ बजे तक कोई भी प्लेटफॉर्म पे marvel'savengers जितना चाहो उतना खेल सकते हो, क्योंकि वो ओपन बीटा करने वाले हैं। तो आप जल्दी जाओ और ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त यानी कि कल रात को नौ बजे ये गेम आप फ्री में अपने कोई भी प्लेटफॉर्म पे लोड करके खेल सकते हो। और हमारी दूसरी न्यूज़ आ रही है रॉकस्टार और सोनी की तरफ से। ये न्यूज़ नहीं है, ये भी रूमर ही है, और वो ये है कि रॉकस्टार और सोनी के बीच 750 मिलियन डॉलर्स की डील हुई है, जिसमें रॉकस्टार ने सोनी को ऐसा कहा है कि हम लिमिटेड टाइम के लिए जी टी ए सिक्स, हाँ ग्रैंड थेफ्ट ऑटो सिक्स को P S five exclusive exclusive में रखेंगे। और हमारी थर्ड न्यूज़ आ रही है एक्टिविजन की तरफ से। उन्होंने आज अपनी एक नई गेम अनाउंस की है और वो है Call of Duty Black Ops Cold War. हाँ, और उसका रिवील आने वाला है ट्वेंटी सिक्स अगस्त को। तो अभी देखते हैं क्या टाइम है और कब आने वाला है। वो जो भी होगा मैं लाइव अपडेट कर दूंगा आपको। और हमारी फोर्थ न्यूज़ आ रही है DC Comics की तरफ से। उनकी एक लाइव इवेंट होने वाली है ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को। उन्होंने पहले सिर्फ ऐसा ही रिवील किया था कि वो लोग सुसाइड स्क्वाड को उसमें दिखाने वाले हैं, जो उनकी नई अपकमिंग गेम है। लेकिन उन्होंने अभी कह दिया है कि DC FanDome बहुत बड़ी इवेंट है और वो दो दिन चलेगी। एक होगी ट्वेंटी सेकेंड अगस्त और दूसरी होगी ट्वेल्थ सितंबर को। उसमें वो लोग twenty four hours live event चलाएंगे, जिसमें एट आवर के एट आवर्स के तीन ब्लॉक होंगे, जिसमें आपको अलग-अलग गेम्स देखने मिलेंगी। सो, अगर आपको ये इवेंट देखनी है तो आपको ये दोनों के दोनों दिन पूरे देखने पड़ेंगे, तभी आपको वो सब पता चलेगा क्या चल रहा है इवेंट में और क्या नहीं।